हेलो गाइज, वेलकम तो वीडियो आफ टू एडूकेशन आजम क्लास 11 चेमिस्टी चेप्र नमबर फर्स्ट सम बेसिक कॉंसेप्ट औफ के कोशन सॉल्व करेंगे यह कोशन नीट एड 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 एक्जाम में आए हुए थे सो गाइज हो जाएए तयार एक पैन और पेपर्स के साथ आएए स्टार्ट करते हैं कोशन फास 2014 AIPMT में यह पूछा गया था कोशन और यह कोशन जो आया है वह टॉपिक का नाम बताता हूं में क्या है वह है लिमिटिंग रिएजेंट यह आपने नाम सुन रखा है लिमिटिंग रिएजेंट के अंदर से यह कोशन आया हुआ है तो वह टॉपिक बहुत जादा इंपोटेंट है निमिटिंग रिएजेंट का तो स्टार्ट करते हैं इसको कुशन को और देखते हैं कि किस तरह हम ट्रिक से और टिप्स से सॉल्ट कर सकते हैं इसको स्टिप पता है स्टेंडर टैंपरेजर और प्रैशर दा मोल्स ऑफ एचियल फॉंड इस एक्वल स्टू एचियल के तो मोल आएंगे वह किसके ब्राबर होंगे किसके ब्राबर होंगे तो देखने ते क्या करते हैं जो टिप्स हैं वह आपको दिख जाए हैं यहां पर कि अगर आप देखोगे कि हमारे पास एच्टू है वह डबल है किसका करना क्या है आपको आपको यहां पे क्ले में कैसे करना इसको कि जो यहां पर कम ध्लीमिट्ड है है तो आप क्लोरेंच है है एक limiting reagent है ठीक है तो क्या करना हमें सिंपल है उपर limiting reagent और नीचे लिखेंगे जो हमारे पास maximum amount में है इसको आपस में हम जब divide कर देंगे यानि कि CL2 divided by H2 तो हमें मिल जाएगा 0.5 मिल जाएगा 0.5 में मिल गया है यह किसका है 0.5 इसका है तो आप देख सकते हो कि 0.5 बहुत जादा छोटा है तो यह क्या है कि limiting क्या है limiting reagent है करना क्या है अब कितने molar बना है HCL अगर आप यहां तक छोड़ दोगे तो आप पलगेगा कि यह वड़ा option है बट नहीं अब आप देख सकते हो कि option इसमें से मुझे क्योंश नीं पता की कौन साएगा करना क्या है कि जो हमारे पास 0.5 कि साथ मैंने तो मैंने इसको multiply कर दिया इसके साथ क्यूंकि साथ मैंने multiply कर दिया है तो हमें क्या मिल जाएगा 1.0 of hcl मिल जाएगा तो हमारे पास answer को हमता हो गया है answer हमारे पास है 1.0 यानि की इसका answer है first ओके गाइस तो यह जो ध्यान लखना है कि trick कमी हमेशा काम नहीं करती है बट हमें estimation लेना पड़ता है कि इसमें किस तरह से solve कर सकते हैं किस तरह किसके साथ answer match कर सकते हैं question second 2.013 AIPMT में आया हुआ था question बहुत ही ज़्यादा easy पूछा गया था question में बोला है कि मेरे पास 100 ml of urea है और उसके अंदर molecule की जो quantity है वो है 6.02 x 10g power 20 molecules है 100 ml of urea के अंदर तो मुझे बताना है कि उस solution की concentration कितनी होगी तो बहुत ही जादा easy question है तो करने का तरीका है हमारे option यहां पर given है यहां पर option हमारे पास है तो करना क्या है कि basically बात यहां पर आपको दिख रही है कि यहां पर moles यानि कि 6.02 x 10g power 20 molecules है तो मुझे number of moles भी चाहिए होंगे तो क्या किया है मैंने कि मेरे पास यहां पर यह given quantity upon में आवगेडरो नंबर क्योंकि आवगेडरो नंबर हमें क्या बताता है कि कितना amount of substrants present a solution के अंगर हमने जब आपस में इंदन को divide किया है तो answer आया है 10 की पावर negative 3 तो negative 3 से हम decide नहीं कर सकते हैं कि answer यह होगा ओके तो negative 3 आया है तो मतलब यह तो answer होगा ही नहीं ठीक है और यह होगा ही नहीं क्योंकि यह 1 into 20 power negative 3 है तो दो answer तो नहीं हो सकते हैं बचे हैं मेरे पास B और C तो check कर लिते क्या करना है हमारे पास number of moles आ गया है 1 into 20 पावर negative 3 हमारे पास आ गया है मोल और मोल जो हैं मोल हमारे पास 100 ml है कि 100 ml को क्या करना है हमने क्या कि थाउजेंट यानि कि हमने वन लीटर इककवर्दू थाउजेंट में तो हमने इसको डिवाइट कर दिया हमारे पास यहा है 10 solve किया है तो मारे पास कितना आ गया है point 1 आ गया है तो क्या करना है हमें कि इस quantity number of moles और volume को आपस में divide कर दोगे यानि कि number of moles और volume को divide कर दिया तो मारे पास आगे 10 की पावर negative 2 तो answer is B answer मारे पास क्या है B है यह question number 3 दो जा ग्यारम आया था दोस्तों तो आप यह मत सोचना दोस्तों कि मैं easy question करा रहा हूं जो मुझे easy लग रहा है वो करा रहा हूं मैं sequence wise करा रहा हूं जैसे question of equal solution one molar equal solution का मुझे mole fraction निकालना कि कितना उसका mole fraction होगा तो पहले बात mole fraction का formula आपको यादोना चाहिए हम पढ़ चुके कि mole fraction is side equals to number of mole of a component number of moles of a component plus number of moles of B component हमारे पास यह formula of mole fraction निकालने का formula है पिर number of a चाहिए हमें और number of B चाहिए मुझे कैसे मिलेगा तो number of a जो है हमारे पास हो है solute कितना है solute है solvent कितना है solvent हमारे पास है hundred gram sorry hundred यह होगा वैसे thousand होगी लीटर की बात करें तो आपको लीटर की बात करें तो thousand होगा thousand gram sorry thousand gram thousand gram यानि की वन लीटर वाटर के इतना मिलाया गया है तो वन लीटर के हमारे ग्राम में चेंज करने हमें तो ग्राम में हमारे पास आ गया है अब करना क्या है कि आपको सॉलेशन मतलब वाटर है तो हम क्या करेंगे कि थाउजेंट अपन में वाटर का होता है मौलिगूलर मास्स एक टी सॉल करेंगे कि इतना हैगा 55.56 अप्रोक्षिमेटी इतना ही आएगा अंसर इतना आज आएगा बट यह आंसर किसी आए और और यहां पर रखेंगे तो देखते हैं आएगा नहीं आएगा तो एक वाटर क्या मिलेगा मुझे हमें मिलेगा कि ऑगे वन अपन में वन फ्लस 55.56 जब इसको सॉल करेंगे तो हमें मिलेगा राउंड ओफ इसके 0.0177 के आज पास मुझे साय और सॉल्मेंट मिल जाएगा तो इसका मदलब क्या है कि यह जो आंसर है विवलॉंग कर रहा है ए को कोशन नमबर 4 2010 में यह कोशन एए पीमट में पूछा गया था बहुत ही सिंपल कोशन है इससे सिंपल कोशन को छो नहीं सकता है आये देखते हैं कि कोशन में करना क्या है तो नमबर ओफ एटम्स इन 0.1 मोल ओफ ट्राइटमिक गैस इस हमने बताना है कि 0.1 मोल ओफ ट्राइटमिक गैस के अंदर कितने एटम्स प्रिजेंट होंगे गिवन दे रखा है अविएटरो नमबर 6.023 इंटू 10 की पावर प्लस 23 मोल इनवर्स तो सिंपल कोशन है यहां पर आपको चार ओप्शन मिल रहे हैं तो यह चार ओप्शन है आई देखते हैं कैसे करते हैं पहली बात ट्राइटमिक गैस के बारे में बारते हैं ट्राइटम икомिक गैस तो पैरली बात इसने यह पर किट्रिक देखते हैं तुदिदेखते हैं करने कि गया है घ्राइटमिक गैस अघ्राइटमिक Gats Triatomic Gats जिसकी value N की value 3 होगी Triatomic के लिए N की value 3 होती है तो 0.1 into fm N is 3 अब मुझे क्या निकालना है number of atom निकालना है number of atom के लिए क्लाए करना पड़ेगा तो हमाने हो निख दिया है तो हम लेगे तो ऑपको दिखलाईगी पहँर किसमें यह पावर है 23 में 23 में तो आपको हिंट मिलेगी है कि 23 की पावर भीया तो आंसर यह तो होगी नहीं यहां तो यहां पर 0.1 है तो 0.1 इंटो में 3 इंटो में 6 तो हमें मिलेगा यह तो आंसर आपका है बी आंसर वो है 1.806 इंटो 10 के पावर 23 एंटम्स होंगे 0.1 मोल आफ ट्राइटमिक गैस के अंदर अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करना ना भूले सब्सक्राइब करोगे आप तो आपको इससे पता चल जाएगा कि मैं वीडियो अपलोड प्रादारमा थिंक्व गैस भाचिपोशोंटि मैं टयू को यह वी तर प्रण ड्रण तर यह 15 ट्र acts डिशना थिज में आपको यह 10 टूड कर दोड़ दोड़िब करोड़ यह 17 इन आपकेड पर दोड़ ने श्रूड कर्ड़ दोड़ कर दोड़ करटें आट रह непोड़